है यो वाटसब गाई स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल टेक डिशों में और मैं हूँ आपका होस्ट गोरव दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं वाटसब पे आ हुए एक नई फीचर के बारे में जो की है अब आप इससे कैसे यूज करोगे और कैसे आप अपने वाटसब के अंदर इस फीचर को इनेबल कर सकते हैं ताकि आपके वाटसब में भी गृटसब को जानना है तो इस वीडियो को आपको पूरा शुरू से लेकर एंड तक देखना होगा तभी आपको सारी बाते वो क्लिय यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि यह ग्रूप कॉलिंग फीचर जो है वह दिखता कैसा है यहाँ पर आप किसी भी वाटसब ग्रूप में जाओगे वहाँ पर आपको ऊपर एक आइकन मिलेगा फोन का उस पर आपको टेप करना है टेप करने के बाद में नीचे लिस्ट आजाएगी सारे members की, group members की, वहाँ पर आप जिनके साथ में calling करना चाहते हैं, उनको आप select कर लो, एक time पर आप maximum 3 लोगों को ही select कर सकते हो, उससे जदा आप नहीं कर सकते हैं, तो यानि कि आप total 4 लोग जो है, एक time पर conversation कर सकते हो, वीडियो कॉल के थुरू या फिर voice call के थुरू, तो यहाँ पर आपको फिर tap करना है वीडियो कॉल पर, और वीडियो कॉल पर और वीडियो कॉलिंग शुरू हो जाएगी, अब यहाँ पर अगर कोई भी वीडियो कॉलिंग के time पर cut कर देता है सामने वाला, तो बाकी से आप जो है connected ही रहोगे, I hope कि आप लोग समझ गया होंगे, और जो same method है वो voice call के लिए भी apply होगा, maximum आप तीन बंदे ही जो है तीन members ही select कर पाऊगे, और आपको audio call जो है voice call है उस पर tap करना है, और आज जो voice call है वो connect हो जाएगी, तो ऐसे जो है आप इस feature को use कर सकते हैं, बड़ा ही कमाल का feature है, अब बात करते हैं कि अगर आपके WhatsApp में ये feature available नहीं है, तो ये बाद में तो आही जाएगा, अभी ये beta users को मिला है, बाद में तो ये feature आपके WhatsApp में आही जाएगा, आपको कुछ ही दिन wait करना है, बट फिर भी, बट फिर भी नहीं आपको ये feature अभी के अभी चाहिए, तो भाई आपको simple करना क्या है, आपको play store में जाना है, तो यहाँ पर हम जाते हैं play store में, play store में जाने की बाद में आपको जाना है, WhatsApp में, WhatsApp के page पे आप आ गए हो, यहाँ पर आपको नीचे scroll करना है, scroll करने पर नीचे एक beta program जो है, यहाँ पर आपको मिलेगा, वो आपको join करना है, और उसके बाद में आपको आपके WhatsApp को simply update करना है, और update करने के बाद में आपको ये feature जो है, वो मिल ही जाएगा, अगर आप लोग ये प्रेव प्रोग्राम जो है, वो join नहीं कर पा रहे हो, और अभी भी आपको ये feature नहीं मिला है, सब कुछ करने के बाद भी, तो आप जो है description से मैंने एक link दिऊ हुई है, वहाँ से आप WhatsApp के अपिके फाइल डाउनलोड कर लो, मैंने ही वो अपिके फाइल बनाई है, एक्जेंडर से, मेरे ही WhatsApp से, तो वो जो है आप बिना किसी दिक्कत के डाउनलोड कर सकते हैं, और उसे आपके फोन में install कर सकते हैं, उसके बाद में आपको ये feature मिल ही जाएगा, आप मैंसे maximum लोगों को वो feature मिल ही जाएगा, अगर फिर भी नहीं मिलता है, तो आपको या तो wait करना पड़ेगा, या फिर मुझे Instagram पर contact करो, नीचे link मिल जाएगी मेरे Instagram account की, वहाँ पर आप मुझे message कर सकते हैं, मैं आपकी वहाँ पर सारी बाते जो है, वो clear कर दूँगा, आज के इस वीडियो के अंदर बस अतना ही था ही, अब कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर सच मैं है, तो please इस वीडियो को like करके support कीजिए, मैं कर आपको मिलता हूँ अगले और ऐसे ही किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए have a good day, bye bye and stay safe.